हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग Gallian book का Chapter 3 का जो नेक्स्ट जो important प्रॉब्लम्स है एक्सरसाइज का वो सब देखेंगे। तो वीडियो को पहले से लास्ट तक अच्छे से देखिए बिना स्किप किए। उसके बाद अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक share और subscribe जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। 28 नंबर प्रॉब्लम से शुरू करते हैं आज का वीडियो। 28 नंबर प्रॉब्लम क्या कहता है, prove that the group with two elements of order 2। कहता है कि एक ग्रुप आपको दिया हुआ है जिसमें दो एलिमेंट है ऑर्डर 2 का, दैट कम्यूट्स, और दोनों एलिमेंट कम्यूट करता है, ठीक है, must have the sub group of order 4। तो ऐसा अगर कंडीशन फॉलो करता है तो उस, उस ग्रुप का एक 4 ऑर्डर का एक सब ग्रुप रहेगा, मतलब एक सब ग्रुप रहेगा जिसके अंदर 4 एलिमेंट होगा। तो हमें क्या गिवन है, गिवन है कि एक ग्रुप में दो एलिमेंट है, let A B the elements and order of A order of B equal to 2। इसका मतलब क्या है, A square equal to E, B square equal to E and A B equal to B A, इतना तक गिवन है। तो A B equal to B A होने से मुझे क्या मालूम है, अगर दो एलिमेंट कम्यूट करता है तो उनका एक्सपोनेंट्स का जो लॉ होता है वो फॉलो करता है, ठीक है। मतलब A B to A B square को हम क्या लिख सकते हैं, A square B square equal to E लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए A B square equal to जब ई आ रहा है, ठीक है, तो मतलब क्या है, ए बी का ऑर्डर क्या है, 2 है। तो ए बी का जब ऑर्डर 2 है, ए का ऑर्डर 2 है, बी का ऑर्डर 2 है, ए बी का ऑर्डर 2 है, और ई तो ग्रुप है, मतलब ई तो रहेगा ही, ठीक है, इस ग्रुप के अंदर ई रहेगा ही। तो मैं ऐसा अगर एक सब ग्रुप ले लेता हूँ, ई ए बी और ए बी, ये ती-, ये चार एलिमेंट मिलके कौन सा सब ग्रुप बना रहा है, के फोर टाइप का। मैं पिछले वीडियो में बोला था के फोर टाइप का एक सब ग्रुप होता है, के फोर, इसको क्लेन फोर ग्रुप बोलता है। इसमें क्या होता है, एक आइडेंटिटी वाला एलिमेंट होता है और बाकी तीन एलिमेंट जो होता है उनका ऑर्डर 2 होता है, तीनों का एलिमेंट, तीनों का ऑर्डर, ठीक है। अगर ऐसा हो जाता है तो वो एक ग्रुप होता है और उसको हम क्लेन फोर ग्रुप बोलते हैं। तो ये क्लेन फोर ग्रुप का टाइप हो गया और ऑर्डर ऑफ एच क्या हो गया, 4, इसके अंदर 4 एलिमेंट है, मतलब ये एक सब ग्रुप मिल गया उस ग्रुप का, ठीक है। अभी देखिए 29 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। For every even integer n show that D N has the sub group of order 4। अगर एन कोई एक इवन इंटीजर है तो डी एन का एक ऑर्डर 4 का एक सब ग्रुप रहेगा, ये बोलता है, ठीक है, आपको दिखाना है। तो मैं कौन सा सब ग्रुप मान लूंगा, H equal to R zero R one eighty और एफ कोई एक रिफ्लेक्शन है आर वन एट्टी एफ। अभी देखिए आर जीरो और आर वन एट्टी को मैंने डायरेक्ट लिख लिया, लेकिन रिफ्लेक्शन को एफ से डिनोट किया, रिफ्लेक्शन को डायरेक्ट नहीं लिखा, क्योंकि देखिए कोई भी एन अगर इवन होता है तो डी एन में आर जीरो और आर वन एट्टी हमेशा ही रहता है, ये कंपलसरी है। लेकिन एफ ये जो रिफ्लेक्शन होगा वो रिफ्लेक्शन क्या होगा मुझे मालूम नहीं है, इसके अलावा भी और भी सारा बहुत सारा रोटेशन रहेगा, ठीक है, वो रोटेशन भी क्या होगा मुझे मालूम नहीं, वो एन के ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन आर जीरो और आर वन एट्टी मास्ट बिलोंग करेगा, ठीक है, उस, अ, ग्रुप में डी एन में। तो इसलिए मैं आर जीरो और आर वन एट्टी को डायरेक्ट लिख सकता हूँ, और एफ और एफ को मैं, मतलब एफ एक रिफ्लेक्शन है, कोई एक रिफ्लेक्शन, कोई भी एक रिफ्लेक्शन है, ठीक है, तो उसको लेके मैं एक सब ग्रुप बना सकता हूँ R zero R one eighty F और R R one eighty into F, ये एक सब ग्रुप हो जाएगा जो डी एन का सब ग्रुप होगा और इसका ऑर्डर 4 होगा, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम था।
उसके बाद हम देखते हैं बीच बीच के कुछ प्रॉब्लम्स मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि वो इतने इंपॉर्टेंट भी नहीं है और इतना टफ भी नहीं है, आप खुद से ट्राई करिए क्योंकि सारा एक्सरसाइज में बहुत सारा प्रॉब्लम है, इतना क्वेश्चन मैं सॉल्व वीडियो में नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। आप खुद से ट्राई करिए, नहीं आता है तो कमेंट में बोलिए। थर्टी थ्री नंबर प्रॉब्लम देखते हैं। Prove that a dihedral group of order six does not have a sub group of order four. कहता है कि कोई एक डायहेड्रल ग्रुप है जिसका ऑर्डर सिक्स है और उसका फोर ऑर्डर का कोई सब ग्रुप नहीं रह सकता है, ठीक है। तो dihedral group of order six क्या होता है, डी थ्री होता है, ये तो हमें पहले से ही मालूम है। डी थ्री का ऑर्डर क्या होता है, dihedral group of order six होता है डी थ्री। तो मुझे दिखाना है कि डी थ्री के अंदर ऑर्डर फोर का कोई सब ग्रुप नहीं रह सकता है। पहले हम देखते हैं डी थ्री के अंदर कौन कौन सा एलिमेंट होता है। छः एलिमेंट रहेगा, ऑर्डर सिक्स है तो छः एलिमेंट रहेगा। क्या क्या रहेगा, R zero, R one eighty, R two forty, कोई एक reflection F, R one eighty into F, R two hundred forty into F, ठीक है। ये हो गया छः एलिमेंट मेरा। ये छः के छः डिस्टिंक्ट होगा, मतलब कोई किसी के साथ कोई इक्वल नहीं हो सकता है, ठीक है। सारे के सारे एक दूसरे से अलग अलग है। अभी देखिए फॉर एनी सब ग्रुप एच, कोई एक अगर सब ग्रुप में मान लिया ऑर्डर फोर का कोई एक सब ग्रुप या फिर किसी ऑर्डर का सब ग्रुप मान लिया मैं डी सिक्स का, डी थ्री का, तो सब ग्रुप है तो वो भी एक ग्रुप है, मतलब उसके अंदर आर जीरो रहना ही पड़ेगा। तो आर जीरो अगर रहा, आर जीरो तो क्योंकि आइडेंटिटी एलिमेंट आर जीरो है, आइडेंटिटी एलिमेंट सब ग्रुप के अंदर रहना ही पड़ेगा, तो आर जीरो अंदर, आर जीरो एच के अंदर रहेगा ही। अभी मैं मान लिया R two, R one hundred twenty H के अंदर है, अगर आर वन हंड्रेड ट्वेंटी एच के अंदर है तो आर टू हंड्रेड फोर्टी भी एच के अंदर रहना पड़ेगा, क्योंकि बाइनरी है तो R one, R one hundred twenty into R one hundred twenty भी उसके अंदर रहना पड़ेगा बाइनरी के हिसाब से, अगर सब ग्रुप होना है तो, तो आर टू हंड्रेड फोर्टी भी उसके अंदर रहना पड़ेगा। तो कितना हुआ, तीन एलिमेंट हुआ, लेकिन मुझे तो चाहिए चार एलिमेंट। अभी मैं मान लिया कोई एक रिफ्लेक्शन भी उसके अंदर है, कोई एक रिफ्लेक्शन उसके अंदर है, अगर कोई एक रिफ्लेक्शन उसके अंदर है तो बाइनरी के हिसाब से बाइनरी होना पड़ेगा, क्योंकि ये कोई एक दो एलिमेंट का प्रोडक्ट भी उसके अंदर रहना पड़ेगा। तो ये भी एच के अंदर है, एफ भी एच के अंदर है, तो R one eighty into F वो भी एच के अंदर रहना पड़ेगा, R two hundred forty into F वो भी एच के अंदर रहना पड़ेगा। तो कितना हो गया, ये तो पूरा डी डी थ्री ही हो गया, ठीक है। तो मुझे क्या मतलब क्या होता है कि इसका, इससे हमें क्या मालूम चल रहा है कि फोर ऑर्डर का कोई सब ग्रुप मुझे मिल ही नहीं सकता है, ठीक है। अगर एक रिफ्लेक्शन है तो पूरा जितना रिफ्लेक्शन है वो सारा रहना पड़ेगा, एक रोटेशन है तो जितना रोटेशन है सारा रहना पड़ेगा, मतलब ये ऑर्डर फोर का सब ग्रुप मुझे मिल ही नहीं सकता है। Thus it can not be possible to have a sub group of order four. अभी एक नोट आप लिख सकते हैं, ये हम बाद में भी डिस्कस करेंगे। Order of a sub group always must have to divide the order of the group. ये आप हमें मतलब ऐसे तो शो करना है, लेकिन हम क्वेश्चन देख के समझ सकते हैं कि ऑर्डर फोर का ये रह नहीं सकता, क्योंकि फोर सिक्स को डिवाइड ही नहीं करता है, ठीक है। ये एक लैग्रांजेस थ्योरम करके हम लोग नेक्स्ट कुछ लेक्चर्स के बाद पढ़ेंगे लैग्रांजेस थ्योरम। उसमें बोलता है कि कोई एक सब ग्रुप उसका ग्रुप का ऑर्डर को डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। सब ग्रुप का ऑर्डर ग्रुप का ऑर्डर को हमेशा डिवाइड करना पड़ेगा। तो सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर फोर अगर रहता तो फोर तो सिक्स को डिवाइड ही नहीं करता, तो कैसे होता, लैग्रांजेस थ्योरम तो फेल हो जाता, ठीक है। तो उसके हिसाब से ये नहीं होगा। ये आपको लिखना नहीं है, बस ये ध्यान में रखने के लिए।
अब बस नोट करके रख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट थ्योरम है, वैसे ही हम पढ़ेंगे बाद में। थर्टी एट नंबर प्रॉब्लम देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है ये। Let G be a abelian group, G कोई एक एबिलियन ग्रुप है, and H equal to X belongs to G, order of X is odd. G एक एबिलियन ग्रुप है और एच एक कोई एक सेट दिया हुआ है जी का सबसेट, ठीक है, क्योंकि एक्स बिलोंग्स टू जी है। जी का वो सारा एलिमेंट एच के अंदर है जिसका ऑर्डर ऑड होता है, जी का वो सारा एलिमेंट एच के अंदर है जिसका ऑर्डर ऑड होता है, ठीक है। तो मुझे क्या दिखाना है कि ये जो एच है वो जी का सब ग्रुप होगा हमेशा। देखिए तो सब ग्रुप होने के लिए हमें क्या प्रूव करना होता था, टू स्टेप या फिर वन स्टेप जो हमने पहले लेक्चर्स में बोला था। पहले तो हम देखते हैं कि जो सबसेट दिया हुआ है वो नॉन एम्प्टी है कि नहीं, उसके बाद हम देखते हैं जो टू स्टेप या वन स्टेप के लिए जो प्रॉपर्टी होता है वो हम चेक करते हैं। देखिए पहले हमें देखना होता है वो नॉन एम्प्टी होता है कि नहीं। अभी देखिए ई बिलोंग्स टू एच, ये एच में ई हमेशा बिलोंग करेगा, क्यों? क्योंकि ई का ऑर्डर क्या होता है, वन होता है, और इसमें तो कौन कौन सा एलिमेंट रहेगा जिसका ऑर्डर वन होता है, सॉरी वन नहीं ऑड होता है, तो वन तो एक ऑड नंबर है, तो ई हमेशा एच में बिलोंग करेगा, मतलब एच नॉन एम्प्टी है। इसके बाद हम मान लेते हैं कि दो element A B belongs to H, तो A B belongs to H मतलब क्या है, ए का जो ऑर्डर होगा और बी का जो ऑर्डर होगा, मैं मान लिया ए का ए का ऑर्डर एम है, बी का ऑर्डर एन है, तो एम एन दोनों ऑड होना पड़ेगा, ये एच का प्रॉपर्टी ही ऐसा है। अभी अगर जी जब एबिलियन है तो हम क्या लिख सकते हैं, A B to the power M N equal to A to the power M whole to the power N B to the power N whole to the power M, क्योंकि लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स फॉलो करेगा जब ये ग्रुप एबिलियन है तो। तो A to the power M equal to क्या है, ई है, तो E to the power N हो जाएगा, ये B to the power N equal to क्या होगा, ई, तो ई टू the power M हो जाएगा, मतलब ई हो जाएगा। तो A B to the power M N equal to E आ रहा है, तो ई आ रहा है, इसका मतलब क्या है, एम और देखिए एम और एन दोनों ऑड है, तो दो ऑड नंबर का मल्टीपल करने से वो भी ऑड होगा, तो एम एन जो नंबर मिलेगा वो भी मुझे ऑड ही मिलेगा, ठीक है। तो मुझे क्या मिल रहा है, A B to the power M N equal to E. तो एक बात, एक कंक्लूजन मैं इधर से कर सकता हूँ कि ए बी का जो ऑर्डर होगा वो एम एन को डिवाइड करना पड़ेगा। ये मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था, किसी एक चीज़ का ऑर्डर अगर आ, कुछ पावर करने के बाद अगर आइडेंटिटी आ रहा है तो उस उस चीज़ का ऑर्डर वो पावर वाले नंबर को डिवाइड करेगा, ठीक है। मतलब अभी ए बी का ऑर्डर जो है वो एम एन को डिवाइड करना पड़ेगा, ये कंक्लूजन मैं कर सकता हूँ। कभी भी ऐसा देख के डायरेक्ट मत बोलिए कि A B to the power M N equal to E आ रहा है, मतलब एम एन ए बी का ऑर्डर एम एन है, ऐसा कभी मत बोलिए, ऐसा नहीं भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन ये मैं बोल सकता हूँ कि order of A B divides M N. Order of A B जब एम एन को डिवाइड कर रहा है और एम एन एक ऑड नंबर है, ऑड नंबर को हमेशा ऑड नंबर ही डिवाइड करता है, कभी भी किसी ऑड नंबर को एक इवन नंबर डिवाइड नहीं कर सकता है। तो मतलब क्या है, ऑर्डर ऑफ ए बी क्या होगा, मेरा एक ऑड नंबर होगा, तो order of A B odd है। तो ऑर्डर ऑफ ए बी जब ऑड है तो एच में मेरा कौन सा एलिमेंट है, वो सारा एलिमेंट जिसका ऑर्डर ऑड है, तो मतलब ए बी एच में भी बिलोंग कर रहा है, ठीक है। व्हेनेवर ए और बी जब एच में बिलोंग कर रहा है, ए और बी दो एलिमेंट अगर एच में बिलोंग कर रहा है तो ए इंटू बी भी एच में बिलोंग करना पड़ेगा, ठीक है।
अभी देखते हैं, मान लिया कि कोई एक एलिमेंट ए एच में बिलोंग कर रहा है तो उसका इनवर्स एच में बिलोंग कर रहा है कि नहीं वो देखना पड़ेगा। मान लिया order of A equal to M और एम क्या होगा, ऑड होना पड़ेगा। तो A inverse to the power M equal to क्या होगा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, A to the power M whole inverse लिख सकते हैं। तो A to the power M equal to तो क्या होगा, ई होगा, तो E inverse equal to E होता है, ठीक है। तो फिर से फिर से हमें क्या मिला, A inverse to the power M equal to जब ए मिला, ई मिला, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, ए इनवर्स का ऑर्डर जो है वो एम को डिवाइड करेगा, ठीक है। ए इनवर्स का ऑर्डर एम को डिवाइड करेगा। इसका मतलब क्या होता है, एम एक ऑड नंबर है, ऑड नंबर को हमेशा ऑड नंबर ही डिवाइड करता है, ये मैंने पहले ही बोल दिया। तो ए इनवर्स का ऑर्डर क्या होगा, ऑड ही होगा, ऑड है तो ए इनवर्स एच में भी बिलोंग कर रहा है। तो टू स्टेप जो सब ग्रुप टेस्ट हमने पढ़ा था उससे हम क्या बोल सकते हैं, H is the sub group of G, ठीक है। टू स्टेप सब ग्रुप टेस्ट क्या होता है ये अगर आपको मालूम नहीं है तो मेरा प्लेलिस्ट में जाके वीडियो, पिछले वीडियो देख सकते हैं, उसके इसके सब ग्रुप टेस्ट के ऊपर मैं एक वीडियो बना के रखा हूँ, ठीक है। अभी देखते हैं thirty nine number problem. Thirty nine number problem क्या बोलता है, let G be abelian group, G कोई एक एबिलियन ग्रुप है, and H equal to X belongs to G such that order of X equal to one और इवन। जी कोई एक एबिलियन ग्रुप है और एच उसका एक सबसेट है, अभी सब ग्रुप है कि नहीं वो हमें चेक करना है। एच कोई एक सबसेट है क्योंकि एच का एलिमेंट कहाँ पे बिलोंग कर रहा है, जी पे, कहाँ से, जी से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो एच एक सबसेट है जी का सच that वो उसमें कौन सा एलिमेंट रहेगा, जो वो सारा एलिमेंट जिसका ऑर्डर या तो वन होगा या फिर इवन, कोई एक इवन नंबर होगा। तो give an example to show that H need not be a sub group. तो हमें एक एग्जाम्पल देना है जो शो करेगा कि हमेशा ये जरूरी नहीं है कि ये सब ग्रुप ही बने, ठीक है। ये एच जो है वो जी का सब ग्रुप ही बने, ये जरूरी नहीं है। ये ऐसा एक एग्जाम्पल देके, मतलब काउंटर एग्जाम्पल देके आपको शो करना है। तो लेट जी इक्वल टू मैं मान लिया जी जो ग्रुप है वो जेड सिक्स है। जेड सिक्स में कौन कौन सा एलिमेंट रहता है, zero one two three four five. तो एच मतलब अभी एच के अंदर कौन कौन सा एलिमेंट रहेगा, जेड सिक्स का बहुत सारा एलिमेंट जिसका ऑर्डर या तो वन है या फिर इवन है। तो वन कौन सा है, जीरो का ऑर्डर वन होता है, वन का ऑर्डर कितना होता है, सिक्स होता है, तो वन रहेगा क्योंकि वन का ऑर्डर इवन है। टू का ऑर्डर क्या होता है, थ्री होता है, तो टू नहीं रहेगा। थ्री का ऑर्डर क्या होता है, टू होता है, इवन है तो थ्री रहेगा। फोर का ऑर्डर क्या होता है, थ्री होता है, वो भी नहीं रहेगा। फाइव का ऑर्डर सिक्स होता है तो फाइव रहेगा, ठीक है। तो एच के अंदर ये सारा एलिमेंट मिल गया, लेकिन अभी देखिए एच जो है जेड सिक्स का सब ग्रुप नहीं है, क्यों? क्योंकि देखिए वन प्लस थ्री, वन और थ्री एच का दो एलिमेंट है, लेकिन उनका ऐड करने से फोर आ रहा है, वो एच पे बिलोंग नहीं कर रहा है, तो बाइनरी होल्ड नहीं हो रहा है। बाइनरी जो ऑपरेशन होता है, ग्रुप का जो मेन ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन होता है वो होल्ड करना होता है, वो होल्ड नहीं कर रहा है एच पे, मतलब H is not the sub group of G, ठीक है। तो थर्टी नाइन नंबर प्रॉब्लम तो था इजी वाला। अभी देखते हैं फोर्टी टू प्रॉब्लम, इसके बीच वाला प्रॉब्लम आप खुद से ट्राई करिए।
इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है बहुत सारा problems. 42 number problem, in the group Z find cyclic group generated by 8 14। ये हमेशा याद रखिए, साइक्लिक ग्रुप जनरेटेड बाय जितना एलिमेंट बोलेगा वो क्या होता है, cyclic group generated by GCD of वो सारा एलिमेंट्स, ठीक है। तो क्या होगा, जीसीडी ऑफ 8 और 14, cyclic group generated by GCD of 8 और 14। तो जीसीडी ऑफ 8 और 14 क्या होता है, 2 होता है, ठीक है। तो cyclic group generated by 2। तो इस जनरल केस में आप याद रखिए GC cyclic group generated by M N equal to cyclic group generated by GCD of M N. और ई नंबर प्रॉब्लम जो दिया था 12 18 45, cyclic group generated by GCD of 12 18 45, और जीसीडी ऑफ 12 18 45 होता है 3, तो cyclic group generated by 3, ठीक है। अभी ये 45 नंबर प्रॉब्लम, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, ठीक है, अच्छे से समझिए। Must the centralizer of an element of a group be abelian. कहता है कि कोई एक ग्रुप का किसी एक एलिमेंट का सेंट्रलाइजर क्या हमेशा एबिलियन होना पड़ेगा। Must the centre of the group be abelian. और, और दूसरा क्वेश्चन बोलता है किसी एक ग्रुप का सेंटर क्या हमेशा एबिलियन होना पड़ेगा। ये आपको मतलब क्वेश्चन कर रहा है कि किसी एक ग्रुप का सेंट्रलाइजर और सेंटर क्या हमेशा एबिलियन होना पड़ेगा क्या, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं सेंट्रलाइजर का। Centralizer need not be always abelian. Centralizer हमेशा एबिलियन होना पड़ेगा ऐसा जरूरी नहीं है। क्यों, देखिए एग्जाम्पल, तो एक एग्जाम्पल देखते हैं। डी फोर में, डी फोर में आर जीरो तो बिलोंग करता है, तो सेंट्रलाइजर ऑफ आर जीरो क्या होता है, सेंट्रलाइजर मतलब सेंट्रलाइजर का डेफिनेशन क्या होता है, सेंट्रलाइजर ऑफ आर जीरो का डेफिनेशन क्या होगा, वो सारा एलिमेंट डी फोर का जो आर जीरो के साथ कम्यूट कर रहा है। तो डी फोर का कौन कौन सा एलिमेंट आर जीरो के साथ कम्यूट कर रहा है, सारा एलिमेंट को आर जीरो के साथ कम्यूट करता है। तो सेंट्रलाइजर ऑफ आर जीरो क्या होता है, डी फोर। लेकिन डी फोर एक एबिलियन ग्रुप नहीं होता है, ठीक है। तो मतलब क्या, centralizer of R zero abelian नहीं है, तो हमेशा सेंट्रलाइजर हमेशा एबिलियन होना पड़ेगा ऐसा कोई जरूरी बात नहीं है। लेकिन and definition of center says the element which commutes with every other element of the group, thus ZG is always abelian. लेकिन सेंटर ऑफ ग्रुप का डेफिनेशन क्या बोलता है, ग्रुप का बहुत सारा एलिमेंट जो बाकी सारे एलिमेंट के साथ कम्यूट कर रहा है, ठीक है। तो डेफिनेशन से ही हमें समझ में आ रहा है कि जेड जी क्या होगा, एबिलियन होना पड़ेगा हमेशा, ठीक है। 46 नंबर प्रॉब्लम देखते हैं। Suppose A belongs to G, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है। कोई एक ग्रुप का एक एलिमेंट ए दिया हुआ है जिसका ऑर्डर क्या है, 5 है। Prove that centralizer of A equal to centralizer of A cube. आपको प्रूव करना है कि सेंट्रलाइजर ऑफ ए और centralizer of A cube equal होगा अगर ऑर्डर ऑफ ए 5 है। Also find A belongs to G another group. कोई दूसरे ग्रुप का एग्जांपल आपको देने बोल रहा है जिसमें एक ए बिलोंग करेगा जिसका ऑर्डर 6 होगा, लेकिन उसका centralizer of A not equal to centralizer of A cube, centralizer of A और centralizer of A cube equal नहीं होगा, ठीक है। पहले हम पहला वाला देखते हैं, तो हमें क्या दिखाना है कि centralizer of A equal to centralizer of A cube given है order of A equal to five. मैं मान लिया कि x belongs to centralizer of A, centralizer of A से कोई एक एलिमेंट ले लिया एक्स, तो सेंट्रलाइजर ऑफ ए में एक्स बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब क्या है, एक्स ए के साथ कम्यूट कर रहा है, एक्स ए के साथ कम्यूट कर रहा है मतलब A x equal to x है। अभी मैं दोनों से इस साइड में लेफ्ट साइड में अगर इक्वल टू का दोनों का लेफ्ट साइड में अगर मैं ए से मल्टीप्लाई कर दूंगा क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर, इस साइड में क्या होगा, ए एक्स है। अभी देखिए ए एक्स है तो ए एक्स के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, एक्स है, ये एक्स के जगह पे एक्स से लिख सकते हैं, एक्स से लिख, लिखने से क्या हो जाएगा, एक्स ए स्क्वायर हो जाएगा, तो A square x equal to x A square, ठीक है। फिर से हम ए से लेफ्ट साइड में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, A cube x equal to A x, sorry ये ए स्क्वायर होगा, ठीक है, ये ए स्क्वायर होगा, ए एक्स ए स्क्वायर। तो देखिए ए एक्स एक्स स्क्वायर है तो अभी हम फिर से ए एक्स को क्या लिख सकते हैं, एक्स से, तो एक्स को एक्स से लिखने से A cube x equal to इधर क्या हो जाएगा, एक्स ए क्यूब, ठीक है, क्योंकि ये ए स्क्वायर है, ये ए स्क्वायर है, ठीक है। तो मुझे क्या मिला, एक्स बिलोंग्स टू एक्स, पहले मुझे, पहले मैं लिया था एक्स सी ए में, मतलब एक्स ए के साथ कम्यूट कर रहा है, अभी मुझे क्या मिल रहा है, एक्स ए क्यूब के साथ भी कम्यूट कर रहा है। देखिए A cube x equal to x A cube, x A cube से ए क्यूब के साथ भी कम्यूट कर रहा है। तो एक्स जब ए क्यूब के साथ कम्यूट कर रहा है मतलब x belongs to C A cube, centralizer of A cube में बिलोंग कर रहा है वो, ठीक है, यही तो होता है सेंट्रलाइजर का डेफिनेशन, ठीक है। तो मैं एक एलिमेंट लिया था सी ए से, मिला वो एलिमेंट सी ए क्यूब में भी बिलोंग कर रहा है, तो मतलब क्या है, C A is the subset of C A cube, क्योंकि एक्स एक आर्बिट्ररी एलिमेंट है, कोई भी, कोई, कोई भी एलिमेंट हो सकता है, ठीक है। तो C A is the subset of C A cube. अभी हम देखते हैं दूसरा, दूसरे इनवर्स मेथड से, ठीक है, x belongs to C A cube, मैं मान लिया कि सी ए क्यूब में कोई एक एलिमेंट है। अभी पहले मैं माना था सी ए में कोई एक एलिमेंट है, अभी मैं मान लिया कि सी ए क्यूब में कोई एक एलिमेंट है, तो मतलब क्या है, सी ए क्यूब में एलिमेंट है मतलब ए क्यूब के साथ वो कम्यूट करेगा, तो A cube x equal to x A cube, तो A cube x equal to x A cube, तो हम दो इसके लेफ्ट साइड में अगर मैं ए क्यूब से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये क्या हो जाएगा, a to the power six x, और ये क्या हो जाएगा, A cube x into A cube. तो ए क्यूब एक्स को हम फिर से क्या लिख सकते हैं, x A cube, A cube x के जगह पे क्या लिख सकते हैं, एक्स ए क्यूब, तो एक्स ए क्यूब लिख दिया, ठीक है। तो एक्स ए क्यूब होने से ये क्या हो जाएगा, x A to the power six हो जाएगा, तो A to the power six x is equal to x A to the power six. अभी देखिए मुझे गिवन में क्या था, A to the order of A equal to five, order of A equal to five मतलब क्या, A to the power five equal to E, और A to the power five equal to E मतलब A to the power six equal to A, ठीक है, क्योंकि दोनों साइड में अगर ए ए मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या होगा, A to the power six equal to A मिलेगा मुझे, इस साइड में ए इंटू ई हो जाएगा ए, और इस साइड में A into A to the power five equal to A to the power six, तो A to the power six equal to A होता है, तो ए टू the power six की जगह पे मैं ए बिठा दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, ए टू the power six की जगह पे ए एक्स, इधर पे एक्स ए, तो A x equal to x के, मतलब ये क्या है, एक्स ए के साथ कम्यूट कर रहा है, मतलब x belongs to C A. तो मैं एक एलिमेंट लिया था सी ए क्यूब से, मुझे मिला वो सी ए में भी वो मिला, मतलब क्या, C A cube is the subset of C A. पहले मिला था C A is the subset of C A cube, अभी मिला C A cube is the subset of C A. मतलब क्या होता है, ये, ये दोनों होने से मुझे मालूम है, मालूम है कि C A equal to C A cube होता है, ठीक है।
तो प्रूफ हो गया C A equal to C A cube, ठीक है। अभी बोलता है एक एग्जांपल देने को कि अगर C A, sorry order of कोई एलिमेंट सिक्स है तो उसका सी ए और सी ए क्यूब इक्वल नहीं भी हो सकता है। तो जैसे एग्जांपल क्या है, डी सिक्स मान लिया, D six dihedral group of order कितना है ट्वेल्व, ठीक है। इसमें आर सिक्सटी का ऑर्डर क्या होता है, आर सिक्सटी का ऑर्डर सिक्स होगा, इसमें जो आर सिक्सटी होगा उसका ऑर्डर क्या होगा सिक्स। तो सी ऑफ आर सिक्सटी क्या होगा, सिर्फ रोटेशन, जितने भी रोटेशन है वो सारा होगा, तो cyclic group generated by R sixty, ठीक है। C of R sixty is not equal to D six, क्योंकि इसमें रिफ्लेक्शन नहीं आएगा, एक भी रिफ्लेक्शन नहीं आएगा, आप खुद से करके देख सकते हैं। सी ऑफ आर सिक्सटी में सारा रोटेशन आएगा लेकिन एक भी रिफ्लेक्शन नहीं आएगा। लेकिन R sixty cube, R sixty cube equal to क्या होता है, आर वन हंड्रेड एट्टी, ठीक है। आर सिक्सटी क्यूब मतलब क्या, R sixty into R sixty into R sixty, sixty degree को तीन बार रोटेट किया तो सिक्सटी डिग्री को तीन बार रोटेट करने से क्या होगा, आर वन हंड्रेड एट्टी डिग्री हो जाएगा। सिक्सटी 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 करके वन हंड्रेड एट्टी डिग्री रोटेट हो जाएगा। और centralizer of R one hundred eighty D six होता है, ठीक है। आर वन हंड्रेड एट्टी जो होता है वो रिफ्लेक्शन और रोटेशन सारे के साथ कम्यूट करता है, ठीक है। तो centralizer of R one hundred eighty D six, लेकिन centralizer of R sixty is not equal to D six, तो मतलब क्या हुआ, centralizer of R sixty is not equal to centralizer of R sixty cube. यही दिखाने को बोला था मुझे, ठीक है। एक ग्रुप का एक एलिमेंट जो सॉरी इधर पे जिसका ऑर्डर सिक्स है लेकिन centralizer of A not equal to centralizer of A cube, ठीक है। तो इस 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 प्रॉब्लम से आज का वीडियो खत्म होता है ये पे, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।